हाँ जी, वो कैब नहीं है, खाली खाली वो कैब नहीं है, कंप्लीट सेशन है, ठीक है ना। हाँ जी, चलिए बना दीजिए आंसर। यहाँ पे कौन सी स्पेलिंग जो है वो गलत है, यहां पर कौन सी स्पेलिंग जो है वो गलत है। अगर मैं बात करूं तो इनोक्वस की स्पेलिंग गलत है और इनवर्टिब्रेट की स्पेलिंग गलत है, ध्यान रखिएगा। यहां पे कौन कौन से वर्ड की स्पेलिंग गलत है, एक तो इनोक्वस गलत है और एक है इनवर्टिब्रेट, एक मिनट, इनवर्टिब्रेट, राइट, ये ध्यान रखना, इनवर्टिब्रेट, ये दोनों स्पेलिंग जो है वो गलत है, ठीक है, ये दोनों स्पेलिंग गलत है और ये और ये स्पेलिंग हमारी सही है, ठीक है, ये और ये स्पेलिंग हमारी सही है, ये ध्यान रखिएगा। चलिए तेजी से चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए, लोगों तक पहुंचा दीजिए। वीडियो केवल EMRS के लिए नहीं, सबके लिए इंपॉर्टेंट है। हाँ जी, तेजी से चलेंगे। ये बता दीजिए कौन सा इनकरेक्ट है, ध्यान से बनाइएगा कौन सा इनकरेक्ट स्पेलिंग है, बहुत ध्यान से बनाइएगा। गुड मॉर्निंग है, आ जाइए, जल्दी ज्वाइन कर लीजिए और हम लोग देख लेते हैं हमारे पास आज क्या है दोस्तों, है ना, जल्दी जल्दी करते हैं। ये बताइए इसमें ऐसा कौन सा वर्ड है जो इनकरेक्ट है, कोई जानते हैं ऐसा कौन सा वर्ड है, ठीक है ना। हाँ जी, बहुत ध्यान से, बहुत तेजी से, बहुत तेजी से बनाते चलिए। देखिए इसमें कोई भी इनकरेक्ट नहीं है। सफायर ठीक है, ओकेजनल ठीक है, परकर्सिव ठीक है, प्रोमिस्कुअस ठीक है, है ना। इनके देखो मीनिंग जानना अपने हाई लेवल English पे है। अगर मैं बोलूँ आप मीनिंग भी जानते हैं तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन यहाँ हम इसको स्पेलिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से देख रहे हैं। चलिए बना दीजिए जल्दी से स्पेलिंग कौन कौन सी है, ये बता दीजिए कौन सी इनकरेक्ट स्पेलिंग है। इनमें देखी हुई स्पेलिंग भी है दोस्तों, ये ये स्पेलिंग पिछले सेशनों में देखी भी गई है, ये ध्यान रखिएगा। चलो तेजी से चलेंगे यार, है ना, थोड़ा सा स्पीड मेंटेन रखेंगे ताकि हम लोगों का एक अच्छे लेवल पे काम हो जाए। फाइंड द इनकरेक्ट स्पेलिंग, बहुत तेजी से। हाँ जी, देखिए इसमें मैलीफ्लुएंस की स्पेलिंग जो है वो गलत है, बाकी ठीक है। मैलीफ्लुएंस जो है वो अगर मैं बोलूं डबल एस आएगा उसमें, मैलीफ्लुएंस की स्पेलिंग जो है वो गड़बड़ है, बाकी स्पेलिंग आपकी सही है, बाकी स्पेलिंग आपकी सही है, मैलीफ्लुएंस की गड़बड़ है। हाँ जी, ये बता दीजिए इसमें कौन सी स्पेलिंग गड़बड़ है।
तेजी से स्पीड से बनाते चलिए। और देखो ये मैं थोड़ा हाई लेवल ही कराता हूं यहाँ पे, हल्का फुल्का और चीजें हैं और मिक्स भी रहेगा, लो लेवल भी रहेगा, हाई भी रहेगा। ठीक, ये बताइए इसमें कौन सी स्पेलिंग गड़बड़ है। देखिए फोर्थ के अंदर अगर मैं बोलूं कौन सी सी गड़बड़ है, इवानेसेंट तो मुझे ठीक लग रही है यार, इवानेसेंट का स्पेलिंग तो मुझे सही लग रहा है। स्पेलिंग देखना, इवानेसेंट ऐसे है क्या या एन ई है? इवानेसेंट में स्पेलिंग एन ई है या कौन सा है, एक बार देख लो यार, थोड़ा सा आइडिया नहीं लग रहा। देखो सी तो गलत है, वो तो पक्का है, सी तो गलत है वो पक्का है, लेकिन ये सही है यार, ये स्पेलिंग सही है। एविसरेट जो है मेरे ख्याल से वो आपका स्पेलिंग कुछ ऐसे करके बन जाएगा, बाकी ठीक है, बाकी स्पेलिंग सही है मुझे लगता है, है ना। डी करेक्ट है, हाँ जी, ऑल करेक्ट तो नहीं है, है ना, ऑल करेक्ट में तो मत आइए इतनी जल्दी, है ना। हाँ जी चलिए, तो अगर मैं बोलूं एविसरेट जो है वो स्पेलिंग जो है वो गलत है, है ना। हाँ जी, किसी को इमैस्कुलेट करना, एविसरेट करना उस सेंस में, सेंस में यूज होता है। चलिए आइए नेक्स्ट की तरफ हम लोग बढ़ चलते हैं। चार स्पेलिंग हमने देखी, नेक्स्ट की तरफ हम लोग बढ़ चलते हैं। बहुत ध्यान से बनाइएगा, बहुत सिंपल स्पेलिंग है। कोई ऐसा व्यक्ति है जो इन चारों के मीनिंग बता सके? आप में से कोई ऐसा व्यक्ति है जो इन चारों के मीनिंग मेरे को बता सके? बहुत ही शानदार वर्ड है, और अगर आप इस लेवल पे vocabulary जानते हैं तो आप सुपर से भी ऊपर हैं। अगर आप इस लेवल पे vocabulary जानते हैं तो आप फिर सुपर से भी ऊपर हैं, ये ध्यान रखिएगा। बहुत सॉलिड व्यक्ति हैं फिर आप। देखिए अगर मैं बात करूं, इंसिनरेट होता है किसी को भस्म कर देना, इंसिनरेशन भस्म कर देना बोलते हैं ना, लाइक किसी को आ, खत्म कर देना, इंसिनरेट कर देना। इनक्योट होता है इनिशियल स्टेज, नेसेंट स्टेज में जब कोई होता है, यानी इनिशियल स्टेज में जब होता है, है ना, बिगिनिंग जो होता है, मतलब डेवलपिंग स्टेज जो है, इनक्योट मतलब एक तरीके से डेवलपिंग हो गया। इंक्लीमेंट का स्पेलिंग गलत है, और इंक्लीमेंट होता है जिसमें कोई दया ना हो, इंक्लीमेंट वेदर बोलते हैं वैसे सबसे ज्यादा मैंने सुना इंक्लीमेंट वेदर। इनइलेक्टेबल होता है जो अनअवॉइडेबल होता है।
इनइलेक्टेबल का मतलब हो गया अनअवॉइडेबल, जिसको टाला नहीं जा सकता, ये ध्यान रखना, ठीक। तो अगर मैं बात करूं तो बहुत प्यारे वर्ड है incinerate, inchoate, inclement, ineluctable, very very nice word. अगर आप अभी तक इस लेवल पे नहीं आए हैं तो कोई एतराज नहीं है, ये बहुत हाई लेवल है, बट यस मुझे लगता है धीरे धीरे हम पहुंच जाएंगे। चलिए ये बताइए कौन सा स्पेलिंग गड़बड़ है, बहुत ध्यान से, बहुत तेजी से, स्पीड से हम लोग लेते हुए चल रहे हैं। चलिए, find the incorrect spelling, find the incorrect spelling, let's do it fast. देखिए यहां पर जो स्पेलिंग गड़बड़ है, इंप्रीकेशन, किसी को कर्स करना, इनएडवर्टेंट होता है लापरवाही से, मतलब क्या, क्या कहते हैं, आपने जानबूझ के नहीं करी, इनएडवर्टेंट एरर्स बोलते हैं, ठीक है ना, हाँ जी, इनएडवर्टेंट एरर्स बोलते हैं, तो ये टी ई एन टी आएगा। इमडेमनीफाई ठीक है, हॉर्टेटरी ठीक है, ठीक है। तो अगर मैं बोलूँ तो बी फॉर बॉम्बे। एक रिक्वेस्ट मेरी और है, जो लोग English के तगड़े वाले प्रेमी हैं भाई, इन वर्ड को भी जरा ढूंढ ढांड के अपनी वो vocabulary के लिस्ट में इंक्लूड कर लेना। वर्ड बहुत अच्छे हैं, हॉर्टेटरी लेक्चर्स होते हैं, ठीक है ना, और वो दूसरे सेंस में हम बोलते हैं। चलिए सिंपल है, बता दीजिए नेक्स्ट वन, तेजी से, स्पीड से, बहुत बहुत स्पीड से बना दीजिए। हाँ जी, जल्दी जल्दी जुड़ जाइए, तेजी से आ जाइए। चलिए, हर हर महादेव है जी। हाँ जी, सेवन नंबर, बहुत बहुत स्पीड से। If he runs all the time he dash there in time. देखिए अगर मैं बोलूं, अगर कोई व्यक्ति हर समय भागता रहेगा तो उसके पहुंचने की पॉसिबिलिटी कितनी है? मेरे को लगता है कि बहुत ज्यादा पॉसिबिलिटी है, तो मैं यहां पर गेट्स लगाऊंगा क्योंकि पॉसिबिलिटी सौ प्रतिशत लग रही है। अच्छा, ये फर्स्ट कंडीशनल है, अगर वो if he runs all the time, अगर वो कॉन्टिन्यूअस भागता रहता है, he gets there in time, बिल्कुल पहुंच जाएगा, ठीक है ना। मैं इसको, हाँ जी, मैं इसको अगर बोलूं will get के बदले मैं इसको गेट्स लगाऊंगा, he gets there in time, है ना। हाँ जी, he gets there in time.
चलिए देखो पॉसिबिलिटी सुनिए, पॉसिबिलिटी अगर मैं बोलूं इफ ही रन्स, है ना, if he runs all the time नहीं होता तो मैं इसको लगा देता विल गेट, अगर ये ऑल द टाइम नहीं होता, ठीक है ना, ये ध्यान रखिएगा। जीरो कंडीशनल में इसको हमें ट्रीट करना पड़ेगा, इसको हमें जीरो कंडीशनल में ट्रीट करना पड़ेगा, ये ध्यान रखिए। चलिए हाँ जी, नेक्स्ट वन बताइए। ये हम ले चुके हैं पहले, ये हम पहले ले चुके हैं। फर्स्ट कंडीशनल क्या करने के लिए शो होता है? हाँ जी देखिए, ये फर्स्ट कंडीशनल जो है वो रियल पॉसिबिलिटी बताने के लिए आता है। फैक्ट्स बताने के लिए हमारा जीरो कंडीशनल आता है, इमेजिनरी पॉसिबिलिटी बनाने के लिए हमारा सेकंड आता है, इम्पॉसिबिलिटी बनाने के लिए हमारा थर्ड कंडीशनल आता है, राइट। तो ये ध्यान रखिएगा, ये रियल पॉसिबिलिटी कौन बताता है? फर्स्ट कंडीशनल बताता है, ये ध्यान रखिएगा। तो ये कंडीशनल आपको बिल्कुल पता होने चाहिए, रियल पॉसिबिलिटी, इमेजिनरी पॉसिबिलिटी, है ना, ये सारी बातें जो हैं आपको बिल्कुल पता होनी चाहिए। चलिए ध्यान से करिएगा, लॉजिकली लगाइएगा दोस्तों, कोशिश करिएगा आपका आंसर लॉजिकल हो, कोशिश करिएगा कि आपका आंसर प्योर लॉजिकल आंसर हो, ठीक है, ध्यान रखिएगा, कोशिश करिएगा कि आपका आंसर प्योर लॉजिकल आंसर हो। हाँ जी, क्या लगाएँगे आप? सुनो मेरे मित्रों, सुनो दोस्तों, मेरे मित्रों, एक कहानी सुनो, सुनाऊं? बी फॉर बॉम्बे वाले गलत हैं, ये कहानी सुन लो। बी फॉर बॉम्बे वाले गलत हैं, क्यों? क्योंकि ट्रेन अगर लेट हो रही है तो तुम किसी हाल में जल्दी नहीं पहुँच सकते, टाइम से नहीं पहुँच सकते, ठीक है ना। और जिसने डी लगाया है, सुनो एक बार नाम पता नोट कराओ अपना, जो लोग डी लगा रहे हैं भाई, डी वाला तो फिर सुनो, तुम तो सुपर से भी ऊपर चले गए हो। यहां पर लगाइए कैनॉट, क्योंकि भाई ट्रेन अगर लेट है तो आप पहुँच कैसे सकते हो? संभावना तो छोड़ दो, संभावना वाली तो कोई बात ही नहीं है यार यहां पे, है ना। हाँ जी, संभावना वाली तो कोई बात ही नहीं है। जब ट्रेन लेट है तो तुम्हारी क्या संभावना होगी कि तुम टाइम से पहुँच जाओगे? आप पहुँच ही नहीं सकते, सीधी बात है, ठीक है ना। हाँ जी, चलिए हाँ जी, ध्यान से बनाइए। It is a big news, क्या लगाएँगे? मेरे हिसाब से शुड लगाना चाहिए, मेरे हिसाब से शुड लगाना चाहिए, एक अच्छा ऑप्शन बन सकता है। ये एक बहुत बड़ी न्यूज है और हमें इसे सेलिब्रेट करना चाहिए। मस्ट एक ऑप्शन में होता तो भी बन सकता था। A for apple right answer है। पुराना क्वेश्चन है, अगर आपने देखा होगा तो सही लगा दोगे, लेकिन मैं चाहूँगा कि इसको आप अपनी नॉलेज पे सही लगाओ, ऐसा नहीं कि आपको पहले से करा पड़ा करा दिया गया या पता है। हाँ जी, क्वेश्चन नंबर अगर मैं बात करूँ 11, तो 11 नंबर का क्या है आंसर बता दीजिए। 11 नंबर का क्या है, बहुत ध्यान से बताना। सुनो, किसी का आंसर आपका आंसर नहीं होना चाहिए। आपका आंसर सिर्फ आपके हृदय की आवाज, आपके दिल की आवाज और वो जो दो व्यक्ति आपके साथ बैठे हैं उनसे सलाह मशवरा करके होना चाहिए। हाँ जी, आंसर हमारा आएगा ऑट टू। ऑट टू जो होता है वो मॉरल ड्यूटी होती है। भाई अगर कोई चीफ गेस्ट है तो ये उसका कर्तव्य है कि उसे वहाँ होना चाहिए, ठीक है ना। अगर वो चीफ गेस्ट है तो ये उसकी मॉरल ड्यूटी है कि उसे वहाँ पर होना चाहिए। ए फॉर है ना, हाँ जी, A for apple right answer है। हाँ जी, ये बताइए कि इसके अंदर कौन-कौन सी फिगर ऑफ स्पीच है, ध्यान से बनाइएगा। तुम्हारे साथ अगर कोई बैठा नहीं है तो बैठा लीजिए, है ना। हाँ जी, चलिए, वेरी नाइस। ये बता दीजिए इसमें कौन सा आंसर सही है। पहले तो बताइए life is like a box, box of chocolate, अगर मैं बात करूँ तो ये आपका क्या है, है ना। अगर मैं बात करूँ ये आपका क्या है, ये आपका एक फिगर ऑफ स्पीच है, simile. All the world is a stage, ये आपका क्या है, ठीक है ना। अगर मैं बोलूं तो ये आपका एक तरीके से ये है मेटाफर। दोस्तों मेरे को नहीं लगता सी कोई फिगर ऑफ स्पीच है। Hand me, hand me the salt, है ना, मुझे सॉल्ट पकड़ा दो, तो hand me the salt would you, मुझे लगता है ई सही होना चाहिए, है ना। अगर मैं गलत नहीं जा रहा तो ई सही होना चाहिए, more than one of the above, right, more than one of the above होना चाहिए। चलिए हाँ जी, नेक्स्ट वन बताइए। सिंपल है दोस्तों, सिंपल है। देखो आते यहीं कहीं से भटकते हुए हैं, तो इनका आंसर अगर आपको पता है। चलिए बहुत ध्यान से। हाँ जी, तेरह नंबर में all religion art science are the branches of the same tree. सुनो, ये कर क्या रहे हो यार तुम, हैं? Religion art science are branches, तो रिलीजियन आर्ट साइंस को उसने ब्रांचेस बोला है। ये ट्रांसफर एपिथेट कहां से आ गया? मेटाफर लगा लो ना यार, क्या जाएगा? अगर आप इसको मेटाफर लगा लोगे तो आपका क्या जाएगा ये बता दो मुझे। कुछ भी नहीं जाएगा। पर्सोनिफिकेशन क्या पर्सोनिफिकेशन हो गया? ब्रांचेस क्या लिविंग चीज होती है क्या? जो लोग पर्सोनिफिकेशन लगा रहे हैं वो अपना नाम पता नोट करा दो यार, है ना। आपको एक फोन आएगा, है ना, और आपको पूछा जाएगा कि क्या सोच के लगाए थे तुम ये आंसर, ठीक। हाँ जी, तो मेरे को तो समझ ही नहीं आ रहा, रिलीजियन आर्ट्स और साइंसेस को क्या बोला है? ब्रांचेस। तो यहां पर इनको ये नाम दिया, ये मेटाफर है। मैं समझ ही नहीं पा रहा कि आप इसको गलत कैसे कर सकते हैं, मुझे बिल्कुल समझ नहीं आ रहा है, है ना। हाँ जी, अब तो लग रहा है मेरा बुद्धि विवेक साथ है कि नहीं, है ना। हाँ जी भाई, देखो ऐसे ऐसे आंसर दोगे तो मेरा बुद्धि विवेक थोड़ा सा छोड़ के चला जाएगा, वो कहेगा गड़बड़ हो रहा है मामला यहां। बहुत आसान क्वेश्चन था, सोच के बनाओ यार, ऐसे मत करिए, है ना। हाँ जी, चलिए तेजी से स्पीड से बनाते चलिए दोस्तों। ये बहुत फेमस है, डेफोडिल्स कहां का है? मेरे ख्याल से उसी का ही है। चलिए बहुत ध्यान से बनाइए। देखिए मुझे लगता है ये बहुत फेमस लाइन है, I wandered lonely as a cloud that floats on high, है ना। अगर मैं बोलूं तो ये बहुत फेमस है, ठीक है। तो अगर मैं बोलूं तो इसको हम बोलेंगे क्या? सिमली, ठीक है। इसको हम क्या बोलेंगे? सिमली। डेफोडिल्स की है मेरे ख्याल से, है। ओके चलिए, विलियम वर्ड्सवर्थ डैफोडिल्स, ओके कीट्स का। चलो नेक्स्ट वन बताओ।
हाँ जी, नेक्स्ट वन बताइए, बहुत स्पीड से तेजी से चलते जाइए दोस्तों, लोगों तक वीडियो को पहुंचा दीजिए, शेयर कर दीजिए, है ना। हाँ जी, the skyscraper was so tall that it seemed to kiss the sky. वो इतना मतलब टॉल था, ऐसा लग रहा था आसमान को छू रहा हो, ठीक है। तो अगर मैं बोलूं तो ये हाइपरबोले लगा सकते हो, ठीक है, लेकिन कई वैसे इमारतें इतनी ऊंची हो गई है, है ना, आसमान को छूती हुई। चलिए, तो अगर मैं बोलूं ये हाइपरबोले होगा, है ना, और इसको आप बोल सकते हैं एक तरीके से क्या, हाइपरबोले, अ, अलंकार, उस सेंस में इसको बोला जा सकता है, राइट। हाँ जी, बहुत ध्यान से। चलिए नेक्स्ट वन ले लेते हैं दोस्तों। नेक्स्ट वन क्या है? Tell me about your first date, I am all ears. ये बता दीजिए ये कौन सा आंसर बनेगा, ध्यान से दोस्तों, बहुत ध्यान से देखिए। ऑल ईयर्स का मतलब है कान लगाए बैठा हूं, ऑल ईयर्स का मतलब ध्यान से, लिसन केयरफुली। ऑल ईयर्स का मीनिंग ऑल ईयर्स नहीं है, इसका मतलब है लिसन केयरफुली, राइट। जब आप किसी को बहुत ध्यान से सुनते हैं तो ये आपका रिप्लेसमेंट आया है, इसको आप मेटोनमी लगाएंगे। मेटोनमी अलंकार होता है जब आप किसी वर्ड की कोई रिप्लेसमेंट दे दे, है ना, और उस सेंस में आप उसको लिखते हैं। चलिए, tell me about your first date, I am all ears, right, ये ध्यान रखिएगा। चलिए, लिटरेचर कोई बताया नहीं गया है कि लिटरेचर आएगा कि नहीं, लेकिन एडवाइजेबल है कि आप थोड़ा जरूर पढ़ के जाएं। लास्ट टाइम लिटरेचर नहीं आया था, लेकिन उसकी गारंटी नहीं है कि इस बार भी नहीं आएगा, राइट। चलिए, नॉन ग्रेडेबल एडजेक्टिव कौन सा है, ध्यान से बताइए। नॉन ग्रेडेबल एडजेक्टिव कौन सा है, ध्यान से बनाइएगा दोस्तों। चलिए तेजी से स्पीड से बनाते चलिए। नॉन ग्रेडेबल एडजेक्टिव कौन सा है? देखिए नॉन ग्रेडेबल का मतलब है जिसके आप कोई डिग्री ना बना पाए, है ना, जिसकी कोई डिग्री ना बना पाए, उसमें मोर या मोस्ट ना लगा पाए, ठीक है। तो अगर मैं बोलूं भाई लॉन्ग है तो लॉन्ग का लॉन्गर हो जाएगा, हैप्पी का हैप्पियर हो जाएगा, फुली का है ना फुली, आ, फुली सेटिस्फाइड और कुछ करके बन जाता है। फुली में लग जाएगा मेरे ख्याल, फुली लग सकता है, I am fully satisfied, fuller तो कुछ नहीं होता, मोर फुली सेटिस्फाइड। मुझे तो यार डी भी लग रहा है, आपको लग रहा है डी? देखो यूनिक तो है ही, यूनिक हो गया, जैसे एक्सीलेंट हो गया, ये तो आपके नॉन ग्रेडेबल है ही। फुली तो देखो मुझे लगता है कि मेरे को लग रहा है फुली सेटिस्फाइड, ये तो वैसे भी नहीं लग रहा मुझे, डी भी शायद लग रहा है मेरे को, तो डी भी लग रहा है क्योंकि डी में ऐसा कोई बात ही नहीं है जिसमें आप कोई चीज ऐड कर पाओ। फिलहाल मैं इसको नॉन ग्रेडेबल लगाऊंगा, ये ध्यान रखिएगा। ए और डी दोनों को लेके चल रहा हूं। फुली का फुलियर फुलीएस्ट, अरे भाई सुनो, एक बड़ा फेमस लाइन है, English हम शर्मिंदा है, तेले कातिल जिंदा है, ठीक है। तो English का मर्डर मत करो, बस English का मर्डर मत करो, ठीक है ना। ब्यूटीफुल, ब्यूटीफुलर, ब्यूटीफुलेस्ट। फिर मैं ढूंढता हूं ऐसे लोगों को कि यार इन लोगों को पढ़ने की क्या जरूरत है, इनको सीधा आप क्यों नहीं प्रोफेसर बना देते। ब्यूटीफुल, ब्यूटीफुलर और ब्यूटीफुलेस्ट, एक ही क्वेश्चन से सीधा यूनिवर्सिटी सिलेक्शन। क्यों? मैंने पूछा ब्यूटीफुल की डिग्री बताओ और उसने बोला ब्यूटीफुलर ब्यूटीफुलेस्ट। फिर मैंने बोला सात करोड़ जीत गए आप, सीधा सात करोड़। क्यों? चलिए, he has taken too much time. हाँ जी, he has taken too much time और she gave away much of what she owned. बहुत ध्यान से बनाइएगा, आसान है दोस्तों, आपके लेवल पे आसान है। देखिए too, too much time, much जो बात कर रहा है टाइम की कर रहा है, नाउन है तो एडजेक्टिव है, तो जो भी पहला एडजेक्टिव होगा वो होगा। और मच ऑफ what, उसमें से कुछ, ठीक है। तो अगर मैं बोलूं तो यहां पर भाई प्रोनाउन होता तो प्रोनाउन भी लग सकता था, लेकिन ये आंसर बन जाएगा। आपका आंसर क्या बन जाएगा, ये डी फॉर दिल्ली, राइट। हाँ जी, ये बताइए, ये तो लिया गया था पहले क्वेश्चन, है ना। हाँ जी, ये क्वेश्चन पहले लिया गया था और ये मैंने उसमें लिया था दोस्तों, जब मैंने प्रपोजिशन की मैराथन ली थी। जब मैंने प्रपोजिशन की मैराथन ली थी तो उसके अंदर ये क्वेश्चन लिया गया था। चलिए, हाँ जी, we caved to dash their demands, ठीक है, और आई यील्डेड डैश डिमांड, बता दीजिए।
बहुत ध्यान से, केव्ड इन होता है, केव्ड इन होता है झुक जाना, ढह जाना, है ना। The roof caved in, caved in होता है, है ना, केव्ड इन होता है एक तरीके से किसी के आगे झुक जाना या कोई चीज का गिर जाना। यील्डेड के साथ टू होता है। Caved in to their demands, हम उसकी डिमांड के आगे झुक गए, और I yielded to his demands, उसकी डिमांड के आगे सरेंडर कर दी। तो अगर मैं बोलूं तो सेवन का आंसर सी फॉर कैट बन जाएगा, केव्ड इन। कल भी मैं एक मूवी देख रहा था, उसमें आया था केव्ड इन, राइट। हाँ जी, ध्यान से बनाइएगा, सिंपल इजी लेवल पे चीजें हैं दोस्तों, और आगे दौड़ा दीजिएगा यार, लोगों तक पहुँचा दीजिएगा, है ना। और मैं बार-बार बोलता हूं, ये EMRS लिखा है डजंट मीन दैट ये दूसरों के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। हर जगह हर तरह का सेम क्वेश्चन आता है। कौन सी मूवी देख रहे थे? द लास्ट एयर बेंडर, राइट। हाँ जी, बहुत पुराना होगा, मेरे को पता नहीं। चलिए, हाँ जी, he dash for a car for few four days, two days when he dash. देखिए सीधी सी बात है, यहाँ पर ये क्वेश्चन देखा जा चुका है, हैड बीन ड्राइविंग, ठीक है, वो कार को दो दिन से ड्राइव कर रहा था जब उसका एक्सीडेंट हुआ। B for Bombay, B for Bombay right answer है। चलिए नेक्स्ट वन, ध्यान से, आसान से, ठीक है, हाँ जी, नेक्स्ट वन ध्यान से देखिए, आसानी से करिए, इजी क्वेश्चन है। हाँ जी, बहुत ध्यान से करिएगा। 21 नंबर की कहानी बता दो दोस्तों, 21 नंबर की कहानी बता दो, क्या कह रहा है 21 नंबर, बहुत ध्यान से बताना। देखिए यहाँ पर आएगा डील आउट। डील आउट का मतलब होता है डिस्ट्रीब्यूट करना। अ जज शुड डील आउट इक्वल जस्टिस टू ऑल। भाई जज जो है उसको शराब सबको बराबर न्याय देना चाहिए। अ जज शुड डील आउट इक्वल जस्टिस टू ऑल, यानी एक जज को बराबर देना चाहिए क्या न्याय सबको, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। चलिए 22 नंबर बता दीजिए, बहुत सिंपल है। देखो हर जगह से हर तरह के क्वेश्चन जो है वो आपको मैं दिखा देता हूँ, और अगर आप ये कर पा रहे हो तो मुझे वो रीजन समझ नहीं आता कि आप नॉर्मली बाकी क्वेश्चन क्यों नहीं कर पाओगे। डील विद होता है हैंडल और मैनेज करना, ठीक है ना, डील विद नहीं आएगा, ठीक है, डील विद होता है किसी चीज को हैंडल या मैनेज करना। चलिए हाँ जी, 22 नंबर, बहुत ध्यान से, बहुत ध्यान से देखिए, यहां पर वो कह रहा है as we try to enter the hotel, ये आपका सबऑर्डिनेट है, ठीक है ना, दैट से जुड़ने पर भी सबऑर्डिनेट बना, और ये एक आपका प्रिंसिपल, तो एक प्रिंसिपल और दो सबऑर्डिनेट बनने पर कॉम्प्लेक्स बनता है। एक प्रिंसिपल और दो सबऑर्डिनेट बनने पर कॉम्प्लेक्स बनता है। यहां पर एक प्रिंसिपल क्लॉज है दोस्तों और दो सबऑर्डिनेट क्लॉज है, तो ये आपका कॉम्प्लेक्स बनेगा, राइट, ये ध्यान रखिएगा। हमारे को ये बता दीजिए कितनी जेरेंड्स हैं यहां पर, इसके लिए मैं आपको दो चार मिनट दे दूंगा, इसके दो चार मिनट नहीं, ठीक है ना। हाँ जी, अगर मैं बोलूंगा इसको आप क्या बोलेंगे, इसको मैं आ, एक दो मिनट आपको दे दूंगा। चलिए ध्यान से करिएगा राइट आंसर, ठीक है ना। हाँ जी, डील बाय देखना पड़ेगा किस सेंस में यूज होता है। ये बता दीजिए यहां पर टोटल कितनी जेरेंड है, आराम से पढ़ लीजिएगा, कोई ऐतराज नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। हाँ जी, और देखकर बता दीजिए। हाँ जी, चलिए स्पीड से बना दीजिए दोस्तों। How many gerunds are there. देखिए यहां पर पहले में बोल रहा है ब्रेड खाना, तो ब्रेड खाना जो है वो जेरेंड है, है ना। स्वीट को कंज्यूम करना, तो ये भी करना मतलब कंज्यूम करना, ये भी वही है। You still resist using that laptop, laptop को यूज करना, ये भी वही है, है ना। और अगर मैं बोलूंगा घास काटना, ठीक है, घास कटिंग द ग्रास मतलब घास काटना, तो मुझे लगता है ये भी वही है। चारों जेरेंड है, चारों के चारों हमारे जेरेंड है, ठीक है ना। हाँ जी, चारों के चारों जेरेंड है, ये ध्यान रखिएगा। हाँ जी, चारों वर्ड जेरेंड है, ये ध्यान रखिए। चलिए नेक्स्ट वन बता दीजिए, बहुत सिंपल है दोस्तों, बहुत सिंपल है, क्लॉजेज और ये सब बातें हो रही हैं, बहुत ही इजी सिंपल बातें यहां पर की जा रही हैं। चलिए लेट्स डू इट फास्ट, चलिए बहुत तेजी से। हाँ जी, गुड मॉर्निंग है जी, जल्दी से जल्दी कनेक्ट हो जाइए, लोगों तक वीडियो को शेयर कर दीजिए, लाइक जरूर कर दीजिएगा। 24 नंबर, देखिए हमारे को एक लॉजिक पता लग गई है कि यहां पर एक प्रैपोजिशन है और प्रैपोजिशन के बाद अगर कोई सबऑर्डिनेट क्लॉज आता है तो उसका नाम नाउन क्लॉज होगा। So if any clause is right after preposition, so it is supplying the object of the preposition, so this will be considered as noun clause. So we will take this as noun clause, right? Okay, the noun clause will be the right answer. Let's go for next one. बहुत ध्यान से, बहुत स्पीड से, बहुत तेजी से लोगों तक पहुंचाते चलिए। Let's do it fast. हाँ जी, देखिए, whoever made this mistake is a real artist. अब यहां पर ये एक वर्ब है, वर्ब है, इससे पहले ये एक सबऑर्डिनेट क्लॉज आया है, तो यानी ये वर्ब से पहले किसका काम कर रहा है? सब्जेक्ट का। और सब्जेक्ट में आपके पास आते हैं नाउन क्लॉज। सब्जेक्ट में आपके पास क्या आते हैं? नाउन क्लॉज आते हैं, ये ध्यान रखिएगा। अगर कोई चीज सब्जेक्ट में आती है तो वो आपका एक नाउन क्लॉज के रूप में आती है, राइट, ये ध्यान रखिएगा। चलिए 26 नंबर बता दीजिए, बहुत सिंपल है यार। देखो मुझे बार-बार यही लगता है कि इसके बाहर शायद नहीं जाना चाहिए कुछ भी। थोड़े बहुत क्वेश्चन जो नए बन के आएंगे, you should be able to deal with those questions, okay? वो आपको अपने हिसाब से मैनेज और डील करने आने चाहिए। चलिए, as well as I can, ठीक है ना, वो कह रहा है जितना हो सकता है मैं कर सकता हूं। क्या कर सकता हूं? पैट्रिक कैन स्पीक, है ना, वो कह रहा है, पैट्रिक कह रहा है जितना हो सकता है मैं, है ना, फ्रेंच बोल सकता हूं। तो यहां पर ये पूरे का पूरा क्लॉज स्पीक की बात कर रहा है, स्पीक वर्ब है, तो ये एडवर्ब क्लॉज बन जाएगा। तो आप इसको एडवर्ब क्लॉज के तौर पे देख सकते हैं, इसको आप एक एडवर्ब क्लॉज के तौर पे देख सकते हैं, ये ध्यान रखिएगा। चलिए ये भी बता दीजिए क्या कह रहा है। सिंपल इजी बातें आगे बढ़ चली हैं। हाँ जी, स्पीड से तेजी से बनाते चलिए। Jane is not coming today as she is ill. देखिए क्योंकि वो बीमार है इसलिए वो आ नहीं रहा है, है ना, क्योंकि वो बीमार है इसलिए वो आ नहीं रहा है। वर्ब की क्वालिटी बताने वाला ये एडवर्ब क्लॉज है, वर्ब की क्वालिटी बताने वाला ये एडवर्ब क्लॉज है। चलिए और एक बार ट्राई कर लीजिए ध्यान से, और एक बार ट्राई कर लीजिए, ध्यान से देख लीजिए क्या कह रहा है ये।
बहुत बहुत स्पीड से। Since I trust you to take care of it, we will adopt a dog today. ठीक है, क्योंकि मैं तुम पे ट्रस्ट करता हूं, तुम ध्यान रखोगे, इसलिए मैं क्या करने वाला हूं, आज मैं एक डॉग को एडॉप्ट करने वाला हूं। तो देखिए सीधी सी बात है, पूरी कहानी एडॉप्ट की हो रही है कि क्योंकि भाई मैं तुम्हें ट्रस्ट कर सकता हूं, तुम ध्यान रखोगे, इसलिए मैं इसको एडॉप्ट करूंगा। वर्ब की बात कर रहा है, एडवर्ब क्लॉज हो जाएगा। तो यहां पर आप इसको क्या लगाएंगे दोस्तों, यहां पर आप इसको लगाएंगे एडवर्ब क्लॉज। यहां पर आप क्या लगाएंगे, एडवर्ब क्लॉज लगाएंगे, ये ध्यान रखिएगा। ठीक। They live in a house whose roof is full of holes. देखिए मैंने आपको डिफाइनिंग नॉन डिफाइनिंग के बारे में थोड़ा बताया है। डिफाइनिंग क्लॉज वो होते हैं जिनको आप हटा नहीं सकते, जो इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन रखते हैं। Non defining clause non essential information रखते हैं, यानी उनकी उतनी वैल्यू नहीं होती। भाई देखो, वो एक घर में रहते हैं जिसकी छत में बड़े मतलब होल्स हो रखे हैं। तो भाई देखिए घर में तो सभी रहते हैं, लेकिन वो किस में रहते हैं, जिसके छत पर बहुत ज्यादा होल्स है। तो ये एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन सप्लाई कर रहा है, तो इसलिए इसको डिफाइनिंग क्लॉज आप बोलेंगे। एक ऐसा क्लॉज जो एडजेक्टिव क्लॉज है, ध्यान से सुनिएगा, डिफाइनिंग और नॉन डिफाइनिंग एडजेक्टिव क्लॉज होते हैं, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। चलिए ध्यान से बनाइए, तेजी से स्पीड से बनाते चलिए। चलिए बहुत बहुत स्पीड से बनाते चलिए दोस्तों। नॉन डिफाइनिंग के एग्जाम्पल भी दिए जाएंगे, डिफाइनिंग के भी दिए जाएंगे। अब जरा देखकर पहचान लीजिए, देखकर पहचान लीजिए दोस्तों। हाँ जी, वो कह रहा है चलो कंट्री चलते हैं। भाई सारी कंट्री है, लेकिन इन्हें किसमें जाना है, जहां पे सन हमेशा शाइन करता है। तो ये एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन सप्लाई कर रहा है कि उन्हें ऐसी कंट्री जाना है जहां पे सन शाइन करता है। तो ये डिफाइनिंग क्लॉज है, ठीक, ये डिफाइनिंग क्लॉज है। चलिए ध्यान से बताइएगा, बहुत ध्यान से बताइएगा, ये आपका डिफाइनिंग है या नॉन डिफाइनिंग है, बहुत ध्यान से बनाइएगा।
चलिए तेजी से। हाँ जी, क्या कह रहा है? अब देखो दिक्कत बस यही है कि आपको लगेगा अब दो डिफाइनिंग आ गए तो अब नॉन डिफाइनिंग होगा। भाई एक चीज ध्यान रखिए, जॉन के मदर के सिक्स चिल्ड्रन हैं। अब वो कहां रहती है वो एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन नहीं है, उसके रहने से इस सेंटेंस पर कोई फर्क नहीं। अगर मानिए वो अमेरिका भी रहती तो क्या फर्क है, अगर वो अमेरिका भी रह रही है तो भी क्या फर्क है। इसको आप नॉन डिफाइनिंग लगाएंगे, ये नॉन डिफाइनिंग है, ठीक है। मेन इंफॉर्मेशन ये है कि उसके छह बच्चे हैं, ठीक। वो स्कॉटलैंड में रहती है, ये एडिशनल इंफॉर्मेशन है, ये एडिशनल इंफॉर्मेशन है, इसकी जरूरत उतनी नहीं है कि वो कहां रहती है, ठीक है। हाँ जी, चलिए नेक्स्ट वन बता दीजिए दोस्तों, क्या कह रहा है नेक्स्ट वन, तेजी से बना दीजिए। हाँ जी, ध्यान से बनाइएगा दोस्तों यार, बहुत बहुत है ना इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हो जाते हैं, क्योंकि कई बार लोग डिफाइनिंग नॉन डिफाइनिंग, इसको ना रिलेटिव और नॉन रिलेटिव क्लॉज भी बोलते हैं, ध्यान रखिएगा, इसको रिलेटिव और नॉन रिलेटिव क्लॉज भी बोलते हैं। चलिए, they are the people who want to buy new house. देखिए सीधी सी बात है, दे आर द पीपल, ये वो लोग हैं, कौन लोग हैं, तो यानी आगे इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन सप्लाई हो रहा है, तो इसको आप डिफाइनिंग क्लॉज बोलेंगे, ठीक। हाँ जी, अच्छा अगले आठ क्वेश्चन वो कैप के हैं, मैं चाहूंगा आप आठ में से आठ ले आए, मेरी रिक्वेस्ट है यार, आठ में से आठ नंबर लाकर ये बता देना कि vocabulary में तुम सुपर से ऊपर हो, ठीक। हाँ जी, चलिए बहुत ध्यान से, चाहे हमने दस बार करे हैं, आपने कभी नहीं करे, कोशिश करनी है कि आप इसका राइट आंसर दे पाए तो। चलिए, सेल्यूब्रियस क्या है, बहुत ध्यान से बनाइए दोस्तों। Salubrious, morning walk is salubrious for our health, morning walk is salubrious for our health, तो बड़ी हेल्थफुल है, बड़ी ही एक तरीके से अगर मैं बोलूं तो क्या बोल सकते हैं जिसको, बहुत ही एक तरीके से क्या है, एक, एक सेकंड ले रहा हूं दोस्तों बस। हाँ जी, माइक ठीक कर रहा हूं, बेफ कर रही है। चलिए, मॉर्निंग वॉक क्या है, बहुत सेलुब्रियस है। हाँ जी, इंपिंच करना क्या होता है, इम्पिंज का मतलब क्या होता है? इम्पिंज का मतलब होता है एक तरीके से किसी के ऊपर क्या करना, आ, मतलब एंक्रोच करना। मैं हमेशा से बोलता हूं ना, these mobile life और the social media life has impinged on our personal life. आज के टाइम में एक व्यक्ति को कोई नहीं चाहिए उसके मोबाइल के अलावा, है ना, उसका काम चल जाता है। उसके पास एक वर्चुअल वर्ल्ड है जिसको कभी नहीं देखा, उससे वो पता नहीं कब से बात कर रहा है, ठीक है ना। हाँ जी, तो आज के टाइम में सोशल मीडिया की लाइफ ने हमारे ऊपर इम्पिंज कर दिया है, एंक्रोच करना यानी हमारे ऊपर अटैक कर दिया है, राइट, ये ध्यान रखिएगा। चलिए, फर्टिव का मतलब क्या होता है? हाँ नहीं, ऐसा है, हो सकता है किसी व्यक्ति से आप छह महीने से बात कर रहे हो लेकिन आपने उसको कभी सामने से देखा भी नहीं होगा, है ना। हाँ जी, और यही सोशल मीडिया है, जिस दिन आप उसको पुकारोगे मुसीबत में, वो एक थिन एयर में गायब हो जाएगा, पता ही नहीं लगेगा वो था भी कि नहीं था, ठीक है ना। हाँ जी, चलिए थर्टी फाइव नंबर, फर्टिव। फर्टिव ग्लांसेस का मतलब होता है एक तरीके से छुप छुप के किसी को देखना, English में बोलते हैं फर्टिव ग्लांस। फर्टिव ग्लांस का मतलब होता है किसी को चोरी छिपे देखना, हिडन मैनर में। अगर किसी को फर्टिव ग्लांस दिए जा रहे हैं तो स्टेल्थली देखा जा रहा है, हिडन मैनर में उसको देखा जा रहा है, राइट, ये ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट वन बताइए। हाँ जी, बहुत ध्यान से, तेजी से, स्पीड से बनाने की कोशिश करिए। परसिस्टेंट क्या कह रहा है? परसिस्टेंट। देखिए, अगर कोई बंदा अपने गोल को लेके बहुत परसिस्टेंट है, हाँ जी, मैं ज्यादा तो नहीं बोलूंगा, बट सोशल मीडिया पे अगर आपके बहुत फ्रेंड्स हैं तो आप लाइफ में वैसे भी बहुत फ्रस्ट्रेटेड होंगे। सच बोल रहा हूं, ये मेरा अपना एक मतलब कहते हैं ना, बेस्ड ऑन एक्सपीरियंस है। सोशल मीडिया पे अगर आपके काफी सारे मित्र हैं और रियल में नहीं है, मतलब जिनसे आप इन पर्सन मिलते हैं, तो आप फ्रस्ट्रेटेड है, टू बी ऑनेस्ट। ये, ये एक बहुत स्टडी भी बोलती है, ठीक है ना, कि सोशल मीडिया का जो ये, ये कहते हैं ना पांच हजार मित्र फेसबुक पे आप एक फोटो डालते हैं, है ना, आ जाते हैं सात आठ सौ लाइक, लेकिन वो व्यक्ति बहुत फ्रस्ट्रेटेड होगा पर्सनल लाइफ में। ये मेरा ये एक्सपीरियंस कहता है, right. I am not saying I have applied it on me, but this is an experience. कहीं ना कहीं आप इन पर्सन मित्र बनाइए। इन पर्सन यानी जब अगर मैं बोलूं है ना, उस सेंस में बोलते हैं। ठीक, चलिए चलिए, परसिस्टेंट का मतलब क्या होता है? परसिस्टेंट का मतलब होता है एक तरीके से अगर मैं बोलूं तो, हाँ जी, परसिस्टेंट का मतलब क्या होता है? जिद्दी, स्टबर्न, ठीक है ना। हाँ जी, इसका ऑपोजिट हो जाएगा वेवरिंग, इसका ऑपोजिट हो जाएगा वेवरिंग, ठीक है ना, ये ध्यान रखिएगा, इसका ऑपोजिट हो जाएगा वेवरिंग। दोस्तों मैं एक बात बताता हूं, जैसे मैं कई बार स्टेटस लगाया और किसी ने पूछा ये देखते हो कि कौन-कौन देखता है, मैंने कहा यार मैंने आज तक ये नहीं देखा कि मेरा स्टेटस किसने देखा किसने नहीं। तो कह रहा फिर लगाते क्यों हो? मतलब आपको स्टेटस लगाने के बाद आपको जा जा के चेक भी करना होता है कि भाई इसने देखा, उसने देखा, इसने नहीं देखा, इसने क्यों नहीं देखा, उसने क्या देखा। अरे भाई कितना टाइम है, स्टेटस लगाने में कितना टाइम लगता है वो अलग, फिर उसके बाद जा जा के चेक भी करो कि भाई किसने देखा किसने नहीं देखा। अरे भाई ये कौन सी दुनिया है ये, और मिल क्या जाएगा, आउटकम क्या है, सैलरी बढ़ जाएगी, नॉलेज बढ़ जाएगी, क्या हो जाएगा। तो ये सब एक है ना मिथ्या है, इसको बोलते हैं ना ये खत्म दुनिया है, है ना, और इसी दुनिया खत्म दुनिया में लोग जी रहे हैं। सच में मेरे को डाइजेस्ट नहीं हुआ। जैसे मैं सच बोल रहा हूं, मैं लगाया स्टेटस, लेकिन उसने बोला ये देखते हो कि किस किस ने, मैंने कहा यार ये तो कभी नहीं देखा कि किस किस ने देखा, और मैंने कहा मैं करूं क्यों ऐसा, है ना, कि किसने देखा किसने नहीं देखा। चलो कोई नहीं, अगर आप ऐसा करते हैं तो आप बहुत खाली व्यक्ति हैं। अगर आप स्टेटस लगाने के बाद ये भी देख पाते हैं कि किस किस ने देखा, बहुत खाली है, जीवन में कोई खास काम नहीं है आपको, ठीक है ना। हाँ जी, चलिए बर्थडे है तो जी आपको जन्मदिन की शुभकामनाएं, है ना। हाँ जी, 37 नंबर बता दीजिए बहुत तेजी से। हाँ जी, बहुत तेजी से बता दीजिए। Kindle your interest in English language. I keep on always, I always keep on saying, kindle your interest in English language. It is going to give you back a lot of stuff. Okay, आपको वापसी बहुत कुछ मिलेगा इससे, अगर आप एक बार अपना इंटरेस्ट जगा ले, है ना, अराउज कर। एंटोनिम बताना है, एक्सटिंग्विश लगा सकते हैं। एंटोनिम क्या हो जाएगा, एक्सटिंग्विश लगा सकते हैं, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। इंपोजिंग का ऑपोजिट लगा दीजिए, इंपोजिंग का ऑपोजिट लगा दीजिए, ध्यान से बनाइएगा दोस्तों, तेजी से स्पीड से बना दीजिए यार, अच्छा ऐसा नहीं है वो क्या भी आएगी, अभी grammar फिर आएगी, है ना। हाँ जी, grammar फिर से आएगी थोड़ी बहुत और हम लोग लेते हुए चलेंगे। हाँ जी, बता दीजिए इंपोजिंग पर्सनालिटी क्या होता है? जैसे बोलते हैं यार बड़ा इंपोजिंग पर्सनालिटी है, यानी बड़ा ही सॉलिड, इंप्रेसिव, है ना। स्ट्राइकिंग, ग्रैंड और मैजेस्टिक इसका सिनोनिम हो सकता है। इसका ऑपोजिट हो जाएगा अनइम्प्रेसिव। इसका जो एंटोनिम हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? अनइम्प्रेसिव। चलिए एक काम करते हैं, इसको 40 पे ही एंड करते हैं दोस्तों, है ना। हाँ जी, इसको 40 पे ही एंड करते हैं। सर प्लीज इंक्लूड 109 क्वेश्चंस, 109 क्वेश्चंस कैसे इंक्लूड हो जाएंगे? चलो एक काम करो, एक काम करते हैं, थोड़ा लेके चलते हैं आगे तक, कोई दिक्कत नहीं, एम्पल टाइम है और कर लेंगे, एम्पल टाइम है, कर लेंगे। अभी क्वेश्चंस को करते हैं, ठीक है ना। हाँ जी, भूख लग रही है, खाना खा लो, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए ग्ली का मीनिंग बता दीजिए, एंटोनिम। अगर आपके अंदर ग्ली वाला फीलिंग है, ग्ली मतलब होता है बड़ी खुशी होना, ठीक है ना। हाँ जी, अगर मैं बोलूं ग्ली जो है वो बड़ा खुशी होने वाली बात है, तो इसका जो ऑपोजिट हो जाएगा वो डिजेक्शन हो जाएगा, यानी कि जब कोई निराश हो जाता है, इसका ऑपोजिट क्या हो जाएगा? डिजेक्शन हो जाएगा, जब कोई नाराज हो जाता है। हाँ जी, हीडियस बता दीजिए एंटोनिम, हीडियस का एंटोनिम बता दीजिए, बहुत बहुत तेजी से बता दीजिए हीडियस का एंटोनिम। अगर कोई चीज हीडियस है, बहुत घिनौना है, बहुत घटिया है, है ना, तो उसका सिनोनिम हो जाएगा रिपल्सिव, हॉरिबल, ग्रूसम। ऑपोजिट क्या हो जाएगा? प्लीजिंग। ऑपोजिट क्या हो जाएगा दोस्तों? प्लीजिंग हो जाएगा। चलिए ये बता दीजिए इनमें से कौन सी जेरेंड नहीं है, ध्यान से बताइएगा, आपके लेवल पे आसान क्वेश्चन लग रहा है। कौन सा, हाँ जी, जेरेंड नहीं है, ध्यान से बनाइएगा। यार सुनो मेरे मित्रों, मेरी कहानी ढंग से कर लो, थोड़ा ध्यान दे लो। डी तो जेरेंड है, फ्लावर को तोड़ना मैंने कितना आसान बताया, फ्लावर्स को तोड़ना, तो भाई नाने नहीं आ गया तो ये तो जेरेंड ही है, ठीक है ना। अबाउट आपका क्या है? प्रैपोजिशन है, प्रैपोजिशन के बाद जेरेंड आता है, ठीक है। और अगर मैं बोलूं English बोलना, ये ठीक है। एक्साइटिंग आपका एडजेक्टिव है, रोलर कोस्टर एक्साइटिंग है तो ये आपका एडजेक्टिव है, ठीक है ना, और आईएनजी वाला एडजेक्टिव है। तो अगर मैं बात करूं तो सिर्फ ए है जो जेरेंड नहीं है, ए है जो जेरेंड नहीं है और आपका बाकी सारे जेरेंड है, ठीक है ना, ये ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट वन ट्राई करिए।
कौन सा जेरंड नहीं है? जल्दी से, स्पीड से, डू इट फास्ट, ध्यान से, इसमें कौन सा जेरंड नहीं है? बहुत बहुत ध्यान से लगाइए, 42 नंबर। देखिए, ही I don't like waiting, wait करना, ये जेरंड है, इसको जेरंड लगा सकते हैं। ही केप्ट मी वेटिंग, ये जेरंड है, ठीक है ना। झूठ बोलना, टेलिंग लाइज, झूठ बोलना, तो इसका मतलब ये भी जेरंड है। कमिंग इवेंट, आने वाली इवेंट्स, तो ये आपका एडजेक्टिव है, ये इवेंट्स की बातें कर रहा है। और बहुत प्यारी लाइन है, coming event cast their shadow before, आने वाली चीजें बता देती है पहले ही कि हम आने वाले हैं। पूत के पांव पाले में ही दिख जाते हैं, ठीक है ना। हाँ जी, बीर बार क्या है, बीरबान हो नहीं, होनहार होत चिकने पात, कुछ ऐसे करके एक कहावत है। बीरबान, बीरबान होनहार के होत चिकने पात, कुछ ऐसे मेरे ख्याल कहावत है, है ना। हाँ जी, पूत के पांव पाले में दिख जाते हैं। चलिए ट्राई करिए, कौन सा प्रेजेंट पार्टिसिपल नहीं है। हाँ, पूत के पांव पालने में दिख जाते हैं, हो नहीं, होनहार बीरबान होत चिकने पात, ऐसे कुछ है, है ना। होनहार बीरबान होत चिकने पात। चलिए, जेरंड कौन सा जेरंड यार? केप्ट मी वेटिंग, वेट करना, ठीक है, वेट करना, ही केप्ट मी वेटिंग, उसने मुझे वेट कराया। चलिए, हाँ जी, नेक्स्ट वन, बहुत ध्यान से देखिए, हर नंबर हर number one, uh, priority is working, काम करना, तो ये काम करना आ रहा है, ठीक है, तो ये तो जेरंड है, ठीक। ब्रशिंग योर हेयर, हेयर को ब्रश करना, ये भी आपका जेरंड है। योर टीचिंग, आपका पढ़ाना, ठीक है, ये भी आपका जेरंड है। और अगर मैं बोलूं आई लव टीचिंग जॉब्स, तो टीचिंग की जॉब्स मुझे पसंद है, तो ये आपका एडजेक्टिव है। तो यानी ये वाला आपका पार्टिसिपल है, बाकी तीनों आपके जेरंड है। ये वाला आपका पार्टिसिपल है, बाकी तीनों आपके जेरंड है।
अरे भाई ये कोई व्यक्ति था जिसने बोला ऑल पार्टिसिपल, एक बार दिखाओ तो, आओ तो, मिलो तो सही, नाम पता नोट कराओ अपना जरा, है ना। अगर मैं बोलूं सारे के सारे अगर आप कह रहे हैं पार्टिसिपल है, तो ए प्रभु, ए श्री राम, कहां हो तुम? इस व्यक्ति का आंसर नहीं देखा श्री राम तुमने। चलिए सिर्फ डी फॉर डेली जो है वो पार्टिसिपल है, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। हाँ जी भाई, अगर मैं बोलूं her number one priority is working, तो इसका मतलब है उसकी नंबर वन प्रायोरिटी है काम करना, वो जेरेंड होगा। ब्रशिंग योर हेयर, हेयर को ब्रश करना जेरेंड होगा, ठीक है ना। हाँ जी यार देखो ना, उसकी नंबर वन प्रायोरिटी है क्या करना, अगर मैं बोलूं काम करना, ये आपके बी वर्ब, और वो काम कर नहीं रहा, सुनो ऐसा नहीं है वो काम कर रहा है, काम करना प्रायोरिटी है, बी की फॉर्म है, कॉम्प्लीमेंट के तौर पे जेरेंड आया है, ठीक। और मैं बोलूं बालों को ब्रश करना, तो ये भी करना है। तुम्हारा टीचिंग, तुम्हारी टीचिंग, अब देखो पीछे क्या है, पीछे आपके योर है, ये आपका पोजेसिव एडजेक्टिव है, आईएनजी नाउन के साथ ही आएगा, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। चलिए ये बता दीजिए इनमें से कौन सा नाउन क्लॉज नहीं है, ध्यान से बताना, इसमें से कौन सा नाउन क्लॉज नहीं है। हाँ जी, बहुत ध्यान से बनाइएगा। हाँ जी, बहुत तेजी से देखिए। I like, मुझे पसंद है, क्या पसंद है? व्हाट आई सी। मुझे लगता है सिर्फ डी को छोड़कर, देखिए ये जो है दैट यू लाइक इट, वो ग्लैड की बात कर रहा है, ग्लैड आपका एडजेक्टिव है, तो ये एडवर्ब क्लॉज है। वो कह रहा है आस्क योर चाइल्ड, मैंने कहा क्या पूछूं, तो क्या का आंसर आ गया ये, तो ये ऑब्जेक्ट के रूप में आया हुआ नाउन क्लॉज है। यहां पर ये इज है वर्ब, तो ये सब्जेक्ट के रूप में आया हुआ नाउन क्लॉज है। मुझे पसंद है, मैंने कहा क्या पसंद है, व्हाट आई सी, ये भी आपका एनसी में ही आ जाएगा नाउन क्लॉज, ठीक है। ए बी सी जो है वो नाउन क्लॉज है, ये ध्यान रखना है ना। डी फॉर दिल्ली जो है वो आपका क्या है, वो आपका एडवर्ब क्लॉज है। एक ट्राई और कर लो दोस्तों जल्दी से, एक ट्राई और कर लो, और ये फिर मेरे हिसाब से है ना, और थोड़ा बहुत देख लेते हैं। चलिए There is marriage near my home, Haryanvi songs are diverting my mind. Okay, कहीं ऐसा तो नहीं है कि दो व्यक्ति जो साथ है कोई उनमें से डांस करने चला गया हो, है ना। हाँ मैरिज है तो तभी शायद आंसर सही नहीं आ पा रहे हैं। लगता है जो दो व्यक्ति बैठते हैं साथ में उनको गाने पसंद हैं और उनमें से कोई लगता है डांस करने चला गया है। चलिए, which of these is not an adverb clause. देखिए वो कह रहा है जितना तेज वो भाग सकता था भागा, ये वर्ब है तो ये आपका एडवर्ब क्लॉज हो जाएगा। ठीक, I bring my phone wherever I go, तो भाई मैं कहीं पर भी जाता हूं मैं अपना फोन जरूर लाता हूं, ठीक है। तो ब्रिंग है, ये भी आपका वर्ब है, तो ये आपका एडवर्ब क्लॉज हो जाएगा। ठीक, after they set up the tent, है ना, they built a fire. After they set up the tent, उन्होंने क्या करा, फायर बिल्ड करी। वर्ब की क्वालिटी बताने वाला ये एडवर्ब क्लॉज होगा। ठीक, अब grandpa remember the old days when there was no television. कब टेलीविजन नहीं था? वो पुराने दिनों में। तो मैं ये, है ना, मैं इसको लगा दूं, डी फॉर दिल्ली को लगा दूं दोस्तों, एडजेक्टिव क्लॉज, क्योंकि when there was no television, वो पुराने दिन, तो यहां पर दिनों की बात कर रहा है, डेज की, तो ये आपका एडजेक्टिव क्लॉज हो जाएगा, ये आपका एडजेक्टिव क्लॉज हो जाएगा, ये नाउन है डेज, राइट। तो डी फॉर दिल्ली जो है, ठीक है ना, ये ध्यान रखना। चलिए 46 नंबर, पांच क्वेश्चन में बस हम एंड करने वाले हैं मोस्ट प्रोबेबली। अगले पांच क्वेश्चन और देख लीजिए और मोस्ट प्रोबेबली एंड कर देंगे या पांच और देख लेंगे, कोई आज कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, जब तक चलता रहेगा चलता रहेगा और फिर एंड कर देंगे, है ना। हाँ जी, चलिए next one, many a man dash been found guilty. चलिए many a man dash been found guilty. देखिए मैनी अ मैन एक सिंगुलर वर्ड है, है ना, उसके आगे क्या लगाएंगे, हैज लगा देंगे, है ना, हैज बीन फाउंड गिल्टी, क्योंकि मैनी अ मैन एक सिंगुलर वर्ड है, ठीक है, मैनी अ मैन एक सिंगुलर वर्ड है, ध्यान रखिएगा। हाँ जी, ध्यान से बनाइएगा, बहुत ध्यान से, बहुत तेजी से और बहुत ध्यान से बनाते हुए चलेंगे दोस्तों इसको, बहुत ध्यान से।
चलिए देखिए, कमेटी ने यूनानिमसली, यानी यूनानिमसली होता है एकमतता, यानी हैविंग वन ओपिनियन। यूनानिमसली का मतलब है हैविंग वन ओपिनियन। तो यहां पर ना इसका मतलब जो है एक ही राय आ रही है, तो कमेटी हैज डिसाइडेड, है ना। तो यहां पर क्या आ जाएगा, committee has decided the issue unanimously, क्योंकि यहां पर सर्वसम्मति से हुआ है, एक मतता मिली है, है ना, ये ध्यान रखिएगा। चलिए बहुत ध्यान से, बहुत ध्यान से, बहुत तेजी से। हाँ जी, the mob dash dispersed by the police. देखिए सुनो मेरे मित्रों, मेरी कहानी, मॉब यहां पर ना अलग-अलग नहीं है, ठीक है ना, पूरी भीड़ को डिस्पर्स किया गया है, तो द मॉब वॉज डिस्पर्स्ड। मॉब को अलग-अलग कुछ नहीं है, वो एक भीड़ है और उसको डिस्पर्स किया गया है, तितर बितर कर दिया है। कोई रीजन नहीं है कि यहां पर इसको मैं प्लूरल लगाऊंगा, मेरे पास ऐसा कोई भी रीजन नहीं है कि मैं इसको प्लूरल लगाऊंगा, क्योंकि एक भीड़ है और पूरी भीड़ को एक साथ अलग करा गया है। यहां पर अलग-अलग वाला सेंस बिल्कुल नहीं है, ठीक है ना। हाँ जी, यहां पर अलग-अलग वाला सेंस बिल्कुल नहीं है, ठीक है ना। अरे भाई तो भीड़ तो एक ही है, उसको डिस्पर्स किया गया तो तितर-बितर कर दिया गया, लेकिन सारी भीड़ को एक साथ किया है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। चलिए हाँ जी, नेक्स्ट वन लग लेते हैं, आ जाइए, बहुत ध्यान से लगा दीजिएगा। चलिए बहुत ध्यान से लगा दीजिएगा। माय मैथमेटिक्स, देखिए अगर मैं बोलूं mathematics only as a subject तो वो सिंगुलर है, लेकिन जब उसके पीछे माई, योर, हिज करके लग के आता है तो फिर माई मैथमेटिक्स का मतलब माई कैलकुलेशंस।
तो ये इस सेंस में यूज होता है, तो यहां पर आंसर बनेगा आर। ये किस सेंस में यूज होता है? इस तरीके से, तो आपका आंसर बनेगा आर। ठीक है, my mathematics are poor, my mathematics are poor. चलिए, हाँ जी, बहुत ध्यान से पचास नंबर क्वेश्चन बता दीजिए, पचास नंबर क्वेश्चन बता दीजिए क्या कहने आया है। फिफ्टी नंबर क्वेश्चन आपके लिए क्या कह रहा है, जल्दी जल्दी बता दीजिए, बहुत तेजी से बता दीजिए। ये हर लेवल के लिए यूजफुल है, ठीक है। हाँ जी, class is important for almost all the exams, ठीक। हाँ जी, more than one man, more than one आने पर ये सिंगुलर में ट्रीट होता है, तो आप इसको इज लगा दीजिए। चलिए, अच्छा एक काम कर दीजिए, बस पांच जो है मेरे आ, क्या कहते हैं पार्ट ऑफ स्पीच पहचान दीजिए, बाकी आज हम फिर एंड करेंगे। पांच पार्ट ऑफ स्पीच पहचान दीजिए, बाकी फिर हम एंड कर देंगे। चलो पचपन नंबर क्वेश्चन पे हमारा आज का ये सफर रुक जाएगा। जल्दी बताइए, we should respect the brave. देखिए वैसे ब्रेव आपका जो होता है वो एडजेक्टिव होता है, लेकिन दा लगने पर वो नाउन बन जाता है, दा लगने पर वो नाउन लग बन जाता है, तो दा ब्रेव मतलब उसको आप नाउन ट्रीट कर सकते हो। वैसे ब्रेव आपका एडजेक्टिव होता है। हाँ जी, ये बताइए यहां पर दैट क्या कह रहा है, तेजी से स्पीड से बना दीजिए। She is one of the best mother that have ever lived. ये जो दैट है इसका यहां पर क्या रूल है? देखिए दैट बात कर रहा है मदर्स की, ठीक है ना। हाँ जी, और अगर मैं बोलूं ये आया है रिलेट करने, मदर्स को आगे रिलेट कर रहा है, और अगर मैं बोलूं तो इसको हम बोलेंगे रिलेटिव प्रोनाउन। इसको आप क्या बोलेंगे? इसको आप रिलेटिव प्रोनाउन बोलेंगे, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है ना, ये ध्यान रखिए, आप इसको रिलेटिव प्रोनाउन बोलेंगे, ये ध्यान रखना। चलिए नेक्स्ट वन बता दीजिए दोस्तों, नेक्स्ट वन क्या कह रहा है दोस्तों? My mother is well now, my mother is well now. ध्यान से, स्पीड से, तेजी से देखिए। माय मदर इज वेल, मेरी मदर अब बिल्कुल ठीक है, तो मदर वेल है तो इसको आप एडजेक्टिव के तौर पे ले सकते हो, इसको आप एडजेक्टिव के तौर पे ले सकते हो, ये ध्यान रखिए।
नेक्स्ट वन बता दीजिए। और देखो ये बिल्कुल आसान क्वेश्चन नहीं है, लेकिन क्योंकि आप लोग चैंपियन हो चुके हो, इन चीजों को डील करना सीख चुके हो, तो आपके लिए ये थोड़ा सा आसान लग रहे हैं। चलिए ये बताइए, लाइक माइन, लाइक जो है यहां प्रेपोजिशन है, ठीक है, लाइक यहां पे प्रेपोजिशन है, ऑब्जेक्ट भी है, तो इसको आप नन ऑफ दी अबव लगा सकते हो, है ना, इसको आप नन ऑफ दी अबव लगा सकते हो। और आज का लास्ट क्वेश्चन लेकर आराम से कूल होकर घर जा सकते हो। वैसे तो घर पे ही होंगे ज्यादातर लोग, है ना। हाँ जी, चलिए, they they look down at me, they look down at me. देखो एट जो है प्रेपोजिशन है, मी को इसका ऑब्जेक्ट है, डाउन जो है लुक की बात कर रहा है, वर्ब की बात करने वाला ये एडवर्ब है, तो इसको आप एडवर्ब लगा के आज इस सेशन को, है ना, समाप्ति की हम लोग घोषणा करते हैं। और कल सुबह फिर आपसे मुलाकात होगी आठ बजे। I will be meeting you again, ठीक है। बेहतरीन तैयारी करेंगे और लेके चलेंगे, ठीक है। आज मेरी तरफ से इतना ही था, आने के लिए शुक्रिया, टाइम देने के लिए, ठीक है। Bye bye from my side, thank you so much, bye bye. और मैं मिलूंगा आपको कल सुबह मॉर्निंग आठ बजे। आज हमारी कोई और मास्टर क्लास नहीं है, ठीक है। हाँ जी, तो आज बस इतना ही है। Thank you so much, bye bye from my side, bye bye everyone.